नमस्कार फ्रेंड्स, मैं संजीव कुमार। आज हम पढ़ेंगे बौद्ध धर्म का तीसरा भाग। दो भाग मैं पहले ही बना चुका हूँ। यदि वो वाली वीडियो फ्रेंड्स आपने नहीं देखी तो वो वाली वीडियो भी देख लेना। बौद्ध धर्म के प्रमुख सिद्धांत क्या है फ्रेंड्स? इसमें सिद्धांत में बताया गया कि मैं केवल एक ही पदार्थ सिखाता हूँ, दुख है, दुख का कारण है, दुख का निरोध है और दुख के निरोध का मार्ग है। बौद्ध धर्म के अनुयायी अष्टांगिक मार्ग पर चलकर ना के अनुसार जीकर अज्ञानता और दुख से मुक्ति और निर्वाण पाने की कोशिश करते हैं। बौद्ध धर्म के अनुसार चौथे आर्य सत्य का आर्य अष्टांग मार्ग है, दुख निरोध पाने का रास्ता। गौतम बुद्ध कहते थे कि चार आर्य सत्य की सत्यता का निश्चय करने के लिए इस मार्ग का अनुसरण करना चाहिए। सम्यक दृष्टि, चार आर्य सत्य में विश्वास करना, सम्यक संकल्प, मानसिक और नैतिक विकास की प्रतिज्ञा करना, सम्यक वाक, हानिकारक बातें और झूठ ना बोलना, सम्यक कर्म, हानिकारक कर्म ना करना, सम्यक जीविका, कोई भी स्पष्टतः या अस्पष्टतः हानिकारक व्यापार न करना, सम्यक प्रयास, अपने आप सुधारने की कोशिश करना, सम्यक स्मृति, स्पष्ट ज्ञान से देखने की मानसिक योग्यता पाने की कोशिश करना, सम्यक समाधि, निर्वाण पाना और स्वयं का गायब होना। प्रथम बौद्ध संगति कहाँ हुई? इसका सही आंसर है राजगृह। प्रथम बौद्ध संगति कब हुई? इसका सही आंसर है चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व। प्रथम बौद्ध संगति किस शासक के काल में हुई थी? इसका सही आंसर है अजातशत्रु के शासनकाल में राजगृह में महाकश्यप की अध्यक्षता में। दूसरी बौद्ध संगति कब, कहाँ, किस शासक के समय हुई? तीन सौ तिरासी ईस्वी में वैशाली में कालाशोक के शासनकाल में और सबक मीर के अध्यक्षता में। तृतीय बौद्ध संगति कब, कहाँ, किस शासक के समय हुई? इसका सही आंसर है दो सौ पचास ईस्वी पूर्व पाटलिपुत्र में अशोक के शासनकाल में और मोगलीपुत्र तिस के अध्यक्षता में। चतुर्थ बौद्ध संगति कब, कहाँ, किस शासक के समय हुई? पहली श्रीलंका में प्रथम ईसा पूर्व कश्मीर के कुंडलम में कनिष्क वसुमित्र के काल में। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके लाइक, शेयर और सब्सक्राइब से मुझे मोटिवेशन मिलता है कि मैं और भी इसी तरह से नई वीडियो बनाऊं। धन्यवाद।